Hello hello good evening to all of you. अभी कुछ ज़रूरी सूचना है HTET के रिगार्डिंग जो आपको बताना चाहते हैं। जो वेबसाइट पे कुछ अपडेट्स हुई हैं जो बहुत ही ज़रूरी है, जो HTET की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए कि कितना मौका आपको मिला है, कितनी प्रिपरेशन आप कर सकते हो, क्योंकि सभी अंदाज़ा लगाए बैठे हैं, अपना शेड्यूल बनाए बैठे हैं कि कब से कब तक जो है एग्ज़ाम होगा और कब से कब तक मैं कौन सा सब्जेक्ट पढ़ सकता हूँ, कौन सा सब्जेक्ट मैं क्लियर कर सकता हूँ। तो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी सूचना आई है कि तब तक का टाइम टेबल शेड्यूल आप बना सकते हो। एक डेट, फिक्स डेट आ गई है HTET की, जो हम कह सकते हैं कि जो वेबसाइट पे अपडेट हुई है वो मैं अभी आपके सामने रखूँगा। तो सबसे पहले आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को अगर नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। और फिर मैं आपको जो है वो इन्फॉर्मेशन, वो लेटर जिसमें कुछ डेट्स का जिक्र किया गया है कि कौन सी डेट को आपका एग्ज़ाम हो सकता है HTET का, वो मैं आपके सामने रखूँगा। जो देखो, जो HTET की प्रिपरेशन अच्छे से करना चाहते हैं, जिन्होंने मतलब अपना सब्जेक्ट ये देखा हुआ है कि हाँ मैंने इस इस दिन से इस दिन तक ये सब्जेक्ट कंप्लीट कर लेना है, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी हो सकती है ये लेटर। तो आप जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आपके सामने जो है वो लेटर जो है वो लेकर आना चाहूँगा स्क्रीन पर। जी हाँ, तो देख सकते हैं आप, ये board of school education Bhiwani, Haryana Bhiwani का ये लेटर है। ये टेंडर नोटिस ज़रूर है, बट इसके अंदर जो डेट दी गई है, जो आप कह सकते हो कि ये डेट फाइनल डेट हो सकती है आपकी, तो आप यहाँ ध्यान कीजिए जहाँ HTET 3 लिखा हुआ है, approximate candidate in HTET 3 lakhs लिखा हुआ है। Examination will be conducted in 2 days. ध्यान से पढ़ना इस चीज़ को, examination will be conducted in 2 days. इन्होंने कहा कि एग्जामिनेशन जो है 2 दिन के अंदर अंदर हेल्ड किया जाएगा और वो डेट हैं 26/12/2020 और 27/12/2020। तो ये दो डेट हैं 26/12/2020 और 27/12/2020 इन अबाउट 400 सेंटर, जिसके 400 सेंटर के लगभग बनेंगे। तो हम मान सकते हैं कि ये जो डेट है फाइनल डेट हो सकती है, क्योंकि जो इन्होंने एक टेंडर नोटिस ये निकाला है, ई टेंडर नोटिस जो निकाला है और उसके अकॉर्डिंग ही इन्होंने चलना है। तो दो दो डेट्स इन्होंने दी हैं, 26 और 27, दो डेट इन्होंने इन्होंने दी हैं, 26 दी है और 27 आपकी दी है। तो 26 और 27 को जो है आप सत्ताईस, छब्बीस बारह दो हज़ार बीस और सत्ताईस बारह दो हज़ार बीस के अंदर के शेड्यूल के अनुसार आप अपनी तैयारी कर सकते हो। अब आप ये जान सकते हो कि आपके पास लगभग 1.5 महीना है जो आपकी तैयारी के लिए बचेगा। आपके पास अप्रोक्सीमेट 2 महीने लगा लीजिए, 2 महीने के लगभग आपको मिल जाएंगे तैयारी करने के लिए। तो आप बेहतरीन तैयारी कर सकते हो। और आपको लास्ट जानकारी देना चाहूँगा, HTET का बैच पतंजलि विद्यापीठ में शुरू हो चुके हैं, ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं, अभी भी रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं, ओपन है। आपका एग्ज़ाम और थोड़ा सा आगे चला गया, ये आपको और भी बेनिफिट हो सकता है। कई बार ये सोच लेते थे कि अभी क्या coaching लेंगे, इतने पैसे वेस्ट हो जाएंगे, सिर्फ दस दिन के लिए coaching लेनी है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, अब आपके पास पूरा टाइम है और बेहतरीन तरीके से आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो, क्योंकि इतना टाइम अगर मिल जाए अपने को तो बहुत सारा सिलेबस जो है कवर हो सकता है। और अब जो है आप चूक मत जाना इस चीज़ से, ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि जो आप नई शिक्षा नीति अगर आपने पढ़ी हो तो HTET के मार्क्स आगे मायने रखेंगे, HTET में आपके कितने मार्क्स आए हैं। तो अगर आपको ये लगता है कहीं ना कहीं कि थोड़ा बहुत मेरा कहीं ना कहीं वीक पॉइंट है, तो आप coaching लेने से ही मत घबराइए। जो पैसा अब लगेगा वो पैसा आउटपुट आपका लेकर आएगा। अगर आपको कहीं ना कहीं ऐसा लगता है तो आप ले सकते हैं, अदरवाइज सेल्फ स्टडी जो करना चाहता है तो बेस्ट ऑप्शन है। बट हम ये कहना चाहेंगे कि अगर यहाँ कोई भी स्टूडेंट्स कोई भी पूछना चाहता है, कोई भी कैंडिडेट HTET का, तो डिस्क्रिप्शन में आपको कुलदीप सर का नंबर दिए मिलेगा, वहाँ से आप पूछ सकते हो, संपर्क कर सकते हो। HTET के बैच बिल्कुल शुरू हो चुके हैं। HTET history, PGT history का हम करवा रहे हैं और कंप्यूटर साइंस PGT का बैच ऑलरेडी शुरू हो चुका है। सी प्लस प्लस लैंग्वेज जो है ख़त्म होने को है और अभी तक सिर्फ दो ही टॉपिक कवर हुए हैं, बेसिक और सी प्लस प्लस लैंग्वेज, जो हम फिर से कवर कर सकते हैं क्योंकि इतना टाइम हमें मिला है इस चीज़ के लिए। और PGT मैथमेटिक्स, इन सभी चीज़ों का और HTET जो TGT लेवल का है, जो JBT का है, उन सभी की जो है रजिस्ट्रेशन ऑलमोस्ट ओपन है आपके। जो भी आना चाहता है वो आ सकते हैं, नीचे दिए गए नंबर पे पहले इंक्वायरी कर सकते हैं, कुलदीप सर का नंबर है। और P Vidyapeeth Tohana के अंदर जो है HTET का बैच स्टार्टिंग है और बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं, कैंडिडेट्स जो हैं अभी आ, आ रहे हैं लगातार और सिलेबस चल रहा है। तो देर ना करें, अगर मौका चूक गए तो कहीं ऐसा ना हो कि बाद में आपको मलाल हो जाए। तो आज के लिए इतना ही था। डेट्स ध्यान रखना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, channel को सब्सक्राइब करना। Thank you, thanks to all of you.